आप सभी को मेरा नमस्कार। आज मैं बात करूंगी छुट्टा गौवंश और छुट्टा नरवंश के बारे में, जो सड़कों पर बेसहारा यूं ही घूम रहे हैं। आखिर ऐसी क्या बात हो गई कि ये गौवंश जो अभी तक गौ माता जिन्हें कहते थे, ये अचानक से बेसहारा क्यों हो रही हैं? हम सभी इस बात को बखूबी जानते हैं कि अभी तक किसान का प्रत्येक कार्य, चाहे वो जुताई हो, खुदाई हो, बुआई हो या ढुलाई हो, सारे कार्यों के लिए वह नर गौवंश यानी जिसे बैल कहते हैं पर आश्रित था। टेक्नोलॉजी का इतना ज़बरदस्त प्रयोग हो रहा है कि ट्रैक्टर, हैरो और जाने कितने संयंत्र का प्रयोग होने के कारण हमारे ये गौवंश जिन्हें बल बैल कहते हैं निराश्रित हो गए हैं। पहले जिसके दरवाजे पर ये बैल की जोड़ियाँ बंधी होती थीं, उस घर को बहुत ही संपन्न परिवार माना जाता था, लेकिन अब ये नर गौवंश हर घर के लिए बोझ बनते जा रहे हैं और पशुपालक इन्हें सड़कों पर बेसहारा घूमने के लिए मजबूर। इन सभी परिस्थितियों को देखते हुए उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा निराश्रित गौवंश आश्रय स्थल खोले जा रहे हैं और सहभागिता योजना के अंतर्गत सुपुर्दगी में देकर प्रति माह उन्हें पैसे भी दिए जा रहे हैं। इसके साथ साथ ही एक पशुपालन विभाग की सबसे महत्वपूर्ण और बहुत महत्वाकांक्षी योजना जो प्रत्येक पशु चिकित्सालय पर चलाई जा रही है, उसका नाम है सेक्स सॉर्टेड सीमेन या वर्गीकृत सीमेन का उपयोग। आज मैं इसी बात पर चर्चा करना चाहती हूँ आपसे कि क्या है ये वर्गीकृत वीर्य। हम आपको बता दें कि प्रत्येक पशु चिकित्सालय पर कृत्रिम गर्भाधान, जिसे आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन कहते हैं, का कार्य किया जाता है, जिससे पचास प्रतिशत मेल यानी कि बछड़ा और पचास प्रतिशत फीमेल यानी कि बछिया उत्पन्न होने की संभावनाएं होती हैं। इसी आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन का एक उन्नत रूप है जिसे कहते हैं सेक्स सॉर्टेड सीमेन। वैज्ञानिकों ने सेक्स सॉर्टेड सीमेन की खोज करके एक नई क्रांति जानते हैं कि बछड़ों में एक्स वाई क्रोमोसोम होता है और बछिया में एक्स एक्स।
हम जानते
एक्स क्रोमोसोम का साइज कंपैरेटिवली बड़ा होता है और लगभग तीन पॉइंट आठ परसेंट मोर डी एन ए होता है। इस सेपरेटेड एक्स क्रोमोसोम को लिक्विड नाइट्रोजन में स्टोर किया जाता है और इस तरह की पतली स्ट्रॉज में लगभग बीस लाख स्पर्म एक्स क्रोमोसोम को स्टोर करते हैं और फिर से सप्लाई करेंगे कि सेक्स सॉर्टेड सीमन से फ़ायदे क्या हैं।
हम बात करते हैं।
इससे उत्पन्न संतति लगभग नब्बे परसेंट बछिया ही होती है। दूसरा फ़ायदा ये है कि इसमें प्रयुक्त होने वाले नर जिनसे कि सेमन इकट्ठा किया जाता है बहुत उच्च कोटि के होते हैं, इसलिए इनसे जो बछिया उत्पन्न होती हैं वो बहुत ही ज़्यादा उत्पादक क्षमता वाली होती हैं। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा चलाई गई इस योजना का मुख्य उद्देश्य नर गौवंशों की पैदावार को कम करना है और मादा गौवंशों की पैदावार को बढ़ाना है, ताकि दुग्ध उत्पादन को भी बढ़ाया जा सके। और नर गौवंश जब कम पैदा होंगे तो पशुपालकों पर चारे दाने का अतिरिक्त बोझ भी कम होगा और वो अपने गौवंशों को छुट्टा और बेसहारा नहीं छोड़ेंगे। वर्गीकृत सीमेन योजना के बारे में यदि आप ज़्यादा जानना चाहते हैं तो अपने निकटवर्ती पशुपाल चिकित्सालय पर जाकर संपर्क करें और अपने पशु चिकित्सक से इसके बारे में डिटेल से पूछ सकते हैं। साथ ही यदि आप पशुपालन से संबंधित अन्य जानकारियाँ चाहते हैं तो कृपया इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। Thank you.